तो आज हम पहुंच गए हैं दुनिया की सबसे उंची सीव परतिमा विश्वास अवरुपम में इसकी उंचाई है 399 फिट और सबसे पहले हम अंदर एंट्री करते हैं तो इसके लिए हमको लेनी पड़ेगी यहां से टिगट और टिगट की प्राइस है टोटल 400 रुपे 200 रुपे तो आप यदि अभी जैसे नीचे से देख रहे हैं इसके लिए और 200 रुपे यदि आपको मूर्ति के अंदर से होकर उपर तक दर्सन करने हैं इसके लिए आपको 200 रुपे के अलग टिगट लेनी पड़ेगी और इस टाइप का आपको एक हाथ पर बांधने के लिए बेंड दिया जाएगा जिसको आपको बांधना जरूरी है इसके बांधे बिना आपको अंदर एंट्री नहीं मिलेगी तो अभी हम यह जो रस्ता बनाया हुआ है इससे आ यह इसी मूर्ति का एक छोटा रूप त्यार करके नीचे रखा हुआ है और यह देखे मैं तोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ पेर देखे कितना बड़ा विसालकाई पेर है और यह जो छोटी मूर्ति है इसको पहले आपको मैं पास में ले जाके दिखाता तो जो में मूर्ति हम उपर देखने जा रहे हैं उसका एक छोटा रूप यहाँ पर आपको सामने देखने को मिलेगा और यहाँ पर मुझे सबसे अच्छी चीज लगी कि इतनी यहाँ पर हर्याली है बहुत सारे तरे तरे के पेड़ पोदे यहाँ पर लगाए वे हैं इका की इंट्री होती है और सबसे अच्छी बात है कि आपको जूते चपल और यहाँ तक की सोक्स भी बहार उतार कर ही अंदर जाना होता है अंदर जाने के लिए देखे बिलकुल फाइव स्टार लक्चरी यहाँ पर ओपिस टाइप का पूरा नीचे बना हुआ है और यहाँ प कान का कुंडल है उसके नीचे हम अभी खड़े हैं और यह हाइट है अभी लगबग 280 फिट की और इसके साथ ही यहाँ पर नाग भी बनाया हुआ है यह देखे यह तो नाग का कुंडल है और इसके साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर नाग बनाया हुआ है इस मूर् खूंति के अंदर चार लिफ्ट और तीन सीडियां इसके अंदर इस्तमाल की गई है जो आपको उपर के साइड में लेके जाती है अब आप यहां से देखें यह यहां पर काछ का रस्ता बनाया हुआ है काछ का बिर्ज बनाया हुआ है और यहाँ पर आप एक एक करके सभी लोग जाते हैं इसको देखने में थोड़ा एक रोमांच कारी अन्बोव होता है और बहुत लोग यहाँ पर जाते हैं तो डर भी जाते हैं क्योंकि सीधा नीचे दिखता है और 280 फिट से ज़्यादा की हाइट है तो जिनका पहले कभी काम नहीं पढ़वा इस तरही की जगे जाने के लिए तो वो थोड़ा सा यहाँ पर डर जाते हैं इसके अलावा मैं आपको बता दूँ इस मूर्ती में 200 किलोमेटर की स्पीट से भी यहदी हवा चल जाए तो भी कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है यहाँ पर देखिए यह बहुती शांदार एक तिरसुल बनाये हुआ है इसी काज के रस्ते से यह आप आगे जाएंगे तो तिरसुल बनाये हुआ है और बहुत लंबे चोड़े एरिया में देखिए पेड़ पोदे लगाए हुए है और यहाँ पर नीचे रोड़े बने हुए हालांकि टिगट चार सो रुपे का है लेकिन जितनी ये लोग सर्विसेस दे रहे हैं मदन जी पालिवाल ने इस मूर्ती का निर्मान कराया है वो देखके लगता है कि टिगट की जो प्राइस है वो बिल्कुल वर्थीट है क्योंकि बहुत अच्छी यहाँ पर सिक्रोटी का सिस्टम किया गया है इतनी उंचाई पर बच्चे भी जाते हैं माईलाएं भी जाती है तो सबके लिए प्रोपर सिक्रोटी का सिस्टम किया गया है उपर भी इस्टाप पूरा लगाया है सिक्रोटी के लिए और जब एंट्री होती है तो भी वहाँ पर पूरा सिक्रोटी का सिस्टम किया गया है यहाँ से आप देख रहे हैं यह मूर्ती के सामने नंदी बनाए हो है नंदी मराज यहाँ पर इस्ताफित किये है और इसके ठीक सामने ये मूर्ती इस्ताफित है यदि हम कुछ numbers की बात करें तो यह जो नंदी मराज है इनकी सम जो height है लंबई है वो है 37 feet और मूर्ति के यदि आप चेरे और जटा की बात करें तो वो है better feet, आंक है 18 feet, सिना है better feet का, पेट है 60 feet, हाथ 40 feet, आसन, मुद्रा जो है 75 feet की, पंजा है 65, तिरसुल है 191 feet का, कुंडल 9 feet, नाग जो बनायवा है, वो है 31 feet का, और यहाँ पर भगवान चीव को दिहान और अलड मुद्रा में दिखाया गया है, इस मूर्ति को बनाने में 10 साल और 300 करोड रुपे की लागत है, बहार आपको बहुत सांदार पार्किंग मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने वाहन ख रेवलिंग और आप सभी दर्सकों की तरफ से एक धन्यवाद तो बनता है, हर हर मादेव दोस्तों